अपने एक्छाओं को जब आप कागज पर लिखते हो तब क्या होता है ये जान के आप चौक जाओगे और ये दुनिया के सबसे बड़े सीक्रेट्स में से एक है जो आपके सपनों को पूरा कर सकता है और बहुत कम लोग इसके बारे में जानते हैं और आपको ये जरूर जान wyddहोंगे जिसको लेकर आप सीरियस होंगे दिमाग के अंदर तो आप बहुत सारे इक्फाओं और मकसद के बारे में सोंचते हैं पर जिस एक्छा के लिए जिस मकसद के लिए आप कुछ भी करने के लिए तैयार हो आप उसी को write down करोगे मतलब जिसके लिए आप बहुत serious हो और जिस चीज के लिए आप serious होगे उसी चीज को पाने के लिए आपको आपका दिमाग energy देगा मतलब paper पर एक्छाओं को लिखने से आपका logical दिमाग भी उसे serious मानने लगता है और इससे एक psychological effect होता है जिससे आपको इतनी energy और motivation अपने आप ही अंदर से मिलने लगती है कि आप अंजाने में ही उस goal को पूरा कर लोगे पर सबसे पहली बात आपके अंदर एक goal एक मकसद होना जरूरी है चाहे वो class में top करना हो किसी exam को crack करना हो किसी job को पाना हो या promotion पाना हो बड़े American author है उन्होंने भी ये share किया है कि जो लोग goal setting करते हैं यानि उन्हें क्या चाहिए इसके बारे में वो clear रहते हैं कि हाँ मुझे ये चाहिए वो लोग जातर जो चाहते हैं वो अपने जिंदगी में achieve कर ही लेते हैं और दूसरे साइड वो लोग जिनको जिंदगी में क्या करना है ये पता ही नहीं है जो just casually जीते हैं वो लोग जैसे हैं वैसे ही रह जाते हैं और भी कई सारे research में ये पता चला है अभी तक तो मैंने आपको ये बता दिया कि goal रखो हाँ ये ज़रूरी है पर अब ये scientific experiment को सुनो कि आपको अपने goal को paper में क्यों लिखना चाहिए ये experiment आपकी जिंदगी बदल देगा Dominican University of California के एक psychology professor है उन्होंने goal को paper पर लिखने के उपर बहुत सारे research को किया है उनके experiment में 267 लोगों को लिया गया था जिसमें लड़का और लड़की दोनों को शामिल किया गया था और हर तरह के लोगों को लिया गया था students, graduates सबको लिया गया था उन 267 लोगों को दो भागों में बाटा गया एक वो जो अपने एक्छाओं को paper पर लिखते थे और दूसरे वो जो अपने एक्छाओं को बस दिमाग में रखते थे आधे लोगों को ये कहा गया कि तुम लोगों की जो एक्छा है उसे एक paper पर लिखना और उस paper को हमेशा अपने desk पर रखना ताकि रोज कम से कम एक बार तुम्हारी नजर उस पर पड़े ताकि तुम्हारे गोल्स तुम्हें हमेशा याद रहे और जो दूसरे ग्रूप के लोग थें उन्हें कहा गया कि तुम सिर्फ दिमाग में ही अपने गोल्स को हमेशा याद रखना तो experiment के बाद ये result निकला कि जो लोग अपने एक्छाओं को पेपर पर लिखते थें वो लोग अपने ज़ातर एक्छाओं को पूरा कर लिए और वो भी बहुत कम समय में और जो लोग नहीं लिखते थें उनमें से ज़ातर लोग जैसे थें वैसे ही रहे गए और मात्र एक या दो गोल को ही पूरा कर पाएं फाइनल रिजल्ट ये निकला वो भी पूरी तरह से साइन्टिफिकली प्रूवड कि आपकी 42% चांसे बढ़ जाती है कि आप जो चाहते हो वो आप कर लोगे अगर आपने उसे पेपर पर लिखना शुरू कर दिया तो पर ऐसा क्यों होता है साइन्टिफिक एक्स्प्लेनेशन यानि वैग्यानिक रीजन ये है कि जब आप किसी इक्छा, गोल या मकसद को अपने दिमाग में ही रखते हो आपका दाया ब्रेन इमाजिनेटिव होता है इसलिए जब आप अपने सपने के बारे में सोंचते हो तब आपका राइट ब्रेन सक्रिय हो जाता है पर बात ये है कि आप अपने इक्छाओं को तभी पूरा कर पाओगे आपको आपका दिमाग, एनरजी यानि उर्जा और मोटिवेशन तभी देगा जब आप अपने दिमाग का पूरा इस्तमाल करोगे मतलब आपका दाया ब्रेन और बाया ब्रेन दोनों ओन होगा तभी आपको फुल एनरजी मिलेगी पर हमने अभी क्या देखा हमने अभी ये देखा कि जब आप अपने इक्छाओं के बारे में सोंचते हो विजुलाइज करते हो, मन में ही रखते हो तभ आपका इमाजिनेटिव दाया ब्रेन यानि सिर्फ राइट ब्रेन ही ओन होता है लेफ्ट ब्रेन को कोई मतलब नहीं होता पर जब आप अपने इक्छाओं को लिखते हो, पेपर पर जैसे ही लिखते हो तब आपका लॉजिकल ब्रेन यानि लेफ्ट ब्रेन यानि दिमाग का दूसरा पार्ट भी एक्टिवेट हो जाता है क्योंकि जब आप अपने इक्छाओं और गोल्स को पेपर पर लिखोगे तब दिमाग को ये सिगनल जाता है कि ये सीरियस चीज है आपके लिए तभी तो आप इसे पेपर पर लिख रहे हो जैसा कि मैंने पहले बताया all in all बात ये है कि आप अपने इक्छाओं के बारे में सोचो तब right brain on होगा और उसे कागज पर लिखो तब left brain on होगा और जब दोनों hemispheres साथ मिलकर काम करेंगे तो आपको वो उर्जा और बुद्धी मिलेगी जो सामानने लोगों को नहीं मिलती उन लोगों को नहीं मिलती जो से में बात ये है कि आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनके पास कोई goal यानि मकसद नहीं होगा जिंदगी जैसी चल रही है वैसे चलने दो ये वाली thinking लेकर बहुत लोग जीते हैं पर ऐसी thinking से कुछ भी नहीं हासिल होगा तो उन experiment से आपको ये सीखना चाहिए कि goals यानि अगले कुछ सालों में आपको क्या करना है ये आपको तैग किये रहना चाहिए आपको clearly पता होना चाहिए कि आपका मकसद क्या है पहले goals तैग करो तभी न उसे paper पर लिखोगे जायतर इंसान बिना goals के चलते हैं पर आपको भेंड चाल का हिस्सा नहीं बनना है आपक कि आपका दिमाग आपको वह एनर्जी देगा जिससे आप अपने मकसद को पूरा कर बाओगे पहली बात मकसद रखो एक्छा रखो clear हो जाओ कि आपको क्या चाहिए आपको साफ साफ पता होना चाहिए कि आपको क्या चाहिए और दूसरी बात उसे कागज पर लिखो ताकि आपको पहले नहीं दिखते थें क्योंकि ये गोल आपके लिए सीरियस है और आप इसे पाने के लिए कुछ भी कर सकते हो और आपका दिमाग भी इस बात को जानता है इसलिए आप उन अवसरों को देख पाओगे जो आप सामानने तोर पर नहीं देख पाते हैं अगर आप उच्छा पेपर पर आएगी वैसे ही आपकी मोटिवेशन में ऐसा बूस्ट आएगा कि आप उसे पा कर ही दम लोगे और एक जरूरी बात यह है कि आपके एक्छाएं और गोल्स दो तरह के होते हैं एक लॉंग टर्म और एक शॉट टर्म लॉंग टर्म उसे कहते हैं जो आ अगले महीने मुझे एक्जाम में 90% स्कोर करना है यह शॉट टर्म गोल तो आपको अपने लॉंग टर्म गोल को एक अलग पेपर पर लिखो और शॉट टर्म गोल को अलग पेपर पर लिखो फेरी शॉट टर्म को मतलब जो एक दिन का रूटीन होता है उसे आप डेली कि कल सुबा उठने के बाद आप सबसे पहले एक स्माइल के साथ उठोगे फिर ग्राटिट्यूड को एक्स्प्रेस करोगे मतलब इस यूनिवर्स को इस ब्रह्मान को उन चीजों के लिए थैंक्स बोलोगे जिन चीजों के लिए आप सुक्र गुजार हो याने थैंक्फुल ह उसके थोड़ी देर बाद स्ट्रेचिंग करोगे और दिन भर के जितने काम आप करना चाहते हो उसे पेपर पर लिखकर अपने डेस्क पर या कोई ऐसी जगहा पर रख दो जहां पर पल पल आपकी नजर पढ़ते रहे इससे आप अपना डेली काम भी अच्छे से कर और रोज जो आप कागस पर लिखे हो जब अगले रात को सोने से पहले आप ये देखोगे कि वा मैंने जो लिखा है वो पूरा किया तो मन में एक सेंस और फुलफिल्मेंट आएगा और इसके चलते आप और एक्टिव जिन्दा और खुश महसूस करोगे डेली के कामों को तो देख लिए आपने पर लॉंग टरम गोल यानि जिन्दगी के बड़े मकसद भी उतनी ही जरूरी है और अगले पांच साल में जो कुछ भी हासिल करने की इक्छा रखते हो सबको लिख दो कागस पर अपने गोल्स को लिखो और देखते जाना कि आपके अंदर मॉटिव कागस पर अपने गोल्स को लिखो ये तो आज जान लिया आपने पर और एक इंपोर्टेंट बात ये है कि आप अपने एक छाओं को अपने गोल्स को भूल कर भी किसी से मत बताना जहातर लोगों का यही अनुभव रहा है कि जब वह अपने मकसद और आगे की प्लैन के बा आते तो एक depressing feeling आती है जब आप अपने दोस्त या किसी भी family relative से बात करते हो और कोई पूछता है कि बेटा आगे का plan क्या है तब आप flow flow में ही बोल देते हो कि ये है मेरा plan आपके मन में आ रहा होगा कि अगर मैं अपने goals के बारे में दूसरों को बोलूंगा तो एक तरह से ये अच्छी चीज ही हुई ना इससे मुझे और encouragement और प्रोत्साहन मिलेगी मैंने तो बता कर एक public commitment किया इसका मतलब मुझे motivation मिलेगी तो फिर तुम क्यों बोल रहे हो कि अपने goals के बारे में किसी को मत बताओ दोस्त जैसा आप सोच रहे हो वैसी आपकी thinking काम नहीं करती अच्छा goal set किया है तुमने तो अच्छा goal set किया है अच्छा काम कर रहे हो पर 100 में से 95 goals को आप पूरा नहीं कर पाओगे अगर आपने public में बता दिया तो आप कहोगे पर कैसे इसके उपर भी बहुत सारे studies की गई है पर प्रोफेसर पीटर की study सबसे ज्यादा interesting 163 लोगों क ये कहा गया कि तुम अपने goals को दूसरों को बता सकते हो और बाकी आधे लोगों को अपने goals को अपने मन में ही रखने को कहा गया शुरू शुरू में जिन लोगों ने अपने मकसद के बारे में लोगों को खुल के बताया उन लोगों ने ये कहा कि वो बहुत confident महसूस कर रह और उन्हें यह लग रहा है कि वो अपना गौल अचीव कर लेंगे उसके बाद उन सारे लोगों को 125 मिनट का काम दिया गया जो कि उनको उनके गौल के करीब ले जाएगा उन्हें ये ऐ गया कि 45 मिनट तक तुम कुछ करो 45 मिनट तक सब को एक रूम दे दिया गया कि तुम इसमें अपना काम 45 मिनट तक कर सकते हो और सभी लोगों को यह कहा गया कि वो बीच में कभी भी रूख सकते हैं जब उन्हें मन करें वो काम छोड़ सकते हैं इस experiment का result ये निकला कि जो लोग अपने गोल के बारे में धिंदोड़ा नहीं पीड़ते थें वो लोग पूरे 45 मिनट तक अपने काम को कर पाएं पर जिल लोगों को पब्लिक में अपने गोल सब को बताने की आदत थी वो सिर्फ 33 मिनट के बाद ही काम को छोड़ दिये साइन्स य तो आपको Congratulate करती है आप अपने गोल के बारे में बातचित करते हो उससे आपके brain में dopamine chemical लिकलता है और आपके दिमाग को ये लगने लगता है कि आप उस गोल को पूरा करने के लिए step ले चुके हो पर actual में आपने कुछ भी नहीं किया है सिर्फ दोस्तों को बताया ही तो ह है तो ऐसे आपका दिमाग काम करता है और इसलिए आपको अपने गोल किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए तो पहली बात गोल सेट करो दूसरी बात उसे डायरी में लिखो बस खुद के motivation के लिए और तीसरी बात अपने गोल के बारे में किसी को मत बताओ यही तीनों कामो से अप अपने सपनों के और पास पहुंच जाओगे और अंत में उस सपने को पूरा कर लोगे उसे पा लोगे यह वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट्स में जरूर लिखना इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना और शेयर जरूर करना और अभी तक सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को तो भूलना ही मत उसे जरूर दबा देना